आज मैं बना रही हूं डालगोना कफी और यह पीने में बहुत स्वाधिश्ट लगता है और एकदम फ्लॉपी तो मैं दो तरह की बनाऊंगी होट एंड कोल्ड नमस्कार भूमिच की चैनल लाइफस्टाइल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आपने अभी तब सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजिए बैल आइकन दबा के ओल नोटिपिकिशन ओन कर लिजिए लाइक शेयर जरूर करें तो चलिए देखते हैं यहा चीनी कोफी और पाने भी शेम चमस में डाले पाने भी हमें दो चमस चाहिए मैं सबस्टाइल बनाना चाहरे तो गर्म पानी कोफी बनाना चाहरे तो ऑन बहुत शाघवूल पानी क यहां तो इसको हम पहले हैंrop behavior में बनाते हुए को यह नेम सबस्टार रeze में इलेक्ट्रिक बीटर में बनाओगी तो सेम आपको दो चमच लेना है कौफी पावडरे दो चमच चीनी और दो चमच पानी अगर आप जादा क्वांटिटी में बनाना चाह रहे हैं तो भी आप सेम मात्रा में सबी चीजों को लेना है और थोड़ासा हमें हैं हेंड बीटर में इसे मिक्स कर लेंगे उसके बाद जो है इलेक्ष्ट्रिक हेंड ने बनाओंगी ये बहुत जल्दी होता है और हें विभ्डवत में जो है आपको थोड़ा सा टाईम लगता है है कि इलेक्ष्टू बिटर में आपको लगबग 5-7 मिनिट लगेगा और हैंड बीटर में जो है आपको 10-12 मिनिट लगेगा तो एक दम फ्लॉपी होने तक इसको इस तरह से चलाएंगे तो 5-7 मिनिट के बाद फ्लॉपी हो गया है इसका कलर भी देखे चेंज हो चुका है अभी कोफी रेडी है त्यार है बनाने के लिए लेकिन हम इसमें और जोड़ादा थोड़ा क्रीमी बनाने के लिए इसमें हम दो चमत जो है क्रीम डालेंगे फ्रेस क्रीम और इसके बाद फ बड़ा साब मी्क्स कर दीजे अग्श अगम हैं अगर हुआ अप आप फैटना चाहा रहे हैं तो हैं बीटर में पैट सकते हैं या फिर एलेक्ट में इलेक्टरिक crouch हैं में तो किसी बीतारा प्न सकते हैं इसको भी है तो क्रीम डाल के जिस टाइम आफ हैं तो याक बड़ा उसके बाद आप भेंट सकते हैं तो लगातार इसको चलाते हुए मैं इलेक्ट्री बीटर में भेंट रही हूँ तो लगातार आप इसको चलाना है लग भग 5-7 मिनिट के लिए तो एकदम फ्लॉपी हो जाएगा और पहले से ज्यादा और क्रीमी हो जाएगा तो एक बार में आप बहुत ज्यादा मात्रा में बना करके भी इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं फ्रीज में और जब मन्चाहे कोल या होट किसी बी तरह का आप कफी बना सकते हैं तो पहले मैं कोल्ड बाला मनाऊँगी तो इसके लिए मैं एक दम चिल्ड दूद लिया है बॉयल करके थंडा कर दिया था मैंने फ्रीज में और इसमें हमारा जो फेंटा हुआ कोफी था इसमें हम डालेंगे दो से तीन चमच अगर बहुत ज़्यादा आपको थंडा चाहिए तो इसमें तीन से चार आइस क्यूब डालना है आपको यह हो गया हमारा कोल्ड कफी रेड़ी तो अभी सेम जो कफी फेंटा हुआ है इसको हम होट कफी बनाएंगे होट कफी बनाने के लिए एकदम गर्म दूद लिना है और उसमें दो से तीन चमच डालेंगे फेंटा हुआ को तो इस तरह से मैंने दो को तरह की कोफी बना लिया है तो आपके पसंद के मुताबिक आप इसमें इसको बना सकते हैं और एक बार में आप बहुत सारा मात्रा में बना करके फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हैं जब मन चाहे आप होट कोफी या फिर कोल्ड कोफी किसी भी तरह की कोफी आप बना सक कर दो दो करें, थैंक यू